राहुल जी के साथ वो शेयर किये हैं वो सब सौटा हुटा अज साड़ा शर्म ना सिर चुक गया असी पजाब देशली मर मर ठागे शाहत ना दे दे ठागे अज इना ते शक करके साड़े तो साड़ा पजाब को लिया अज़ा पजाब साड़ा अब जीच कर लेनों नवजो सिंग सिदू दे इस्तिफे देन तो बाद जो एक सवाल उठरे सी वो कॉंगरस ची रहाणगे या नई रहाणगे दिल्ली बेच्च केसी वेन गुपालन हरीश रावत हरानाल मिटिंग किती ओदेची के गल कलियर साफस पस्ट संदेश देता हाई कमाड ने कि नवजो सिंग सिदू पंजाब कॉंगरस दे परदान बने रहनगे तो नवजो सिंग सिदू और चन्नी सावदा भी टेस्टिंग होगी चेंडी साफ दे टेस्टिंग इसलिए सब तो ज़्यादा माइने रख दी क्योंकि ओ इस टाम पंजाब दे मुक्वमत्री ने तो दर चाल रहे है जो कट्नामा पंजाबती सियास्ट दे वफिश हो रहे यानि उसती उते पर गलबात रहेगी पर दामाचे वदा माँगि पर सब्सक्राइब तो पहला सवाल मेरा तो अड़ितो ही हुएगा कि आखर कर जिस हिसाब देना मुलाकात हुई है कल मुलाकात हुई है पंजाब दे परदेश कॉंग्रिस कमेटी दे पर दान अब जोट सिंग से दू अते राहुल गांदी दे वचकार jus meeting दा अरथ की समझसा करी है कि का कि जूस्मीटिंग दे वर्षक हुए है कि जूस्मीटिंग चो हुँन तक तियां चरचा हुआ भार आयाने के आखर कर करके नमस्लियं दे चरचा हुल गांती दनाल की की ती गato दिखो गगन जी नवजोज सिंग सिदू दे इस्तीफे देन तो बाद जो एक सवाल उठरे सी ओंगर्स ती रहनगे या नई रहनगे या हाई कमांड उना ना इस्तीफा सविकार कर लेगी की नी कर लेगी एक गल्ला हुन कलियर होंगिया नवजोज सिदू जदो थे गए ता होनाने पहला दिल्ली दे जडे दिल्ली वेच्च केसी वेणु को पालन हरीश रावत हरा नाल मिटिंग की ती ओधे चीक गल्ल कलियर साफ स्पस्ट संदेश देता हाई कमांड ने कि नवजोज सिंग सिदू पंजाब कॉंगरस दे प्रदान बने रहनगे और ओ संगठन नवजोज सिंग सिदू ने कही कि राहूल गांदी सोनिया गांदी ते प्रियंका गांदी वेच ओना दे आदेश दा उपालन करंगे यह तो मतलब साफ हो गया कि नवजोज सिंग सिदू दा किसी तरीके दिनाल हाई कमांड दिनाल कोई रेड़का नहीं है और अगर कोई उ प्रिशानी मसूस होई सीगी इस करके उन्हाने इस्तिफा दे दिता सीगा गाल इनी सीगी लेकिन मीडिया और राजनितिक हलके देविचे गाल बहुत फैल गी तरह तरह दी गल्ला सामने आ रहीं सीगिया सो जो हाई कमांड नाल उनना दी मुलाकात हुई हरीश रावत और उनना देख गल क्लियर होगी कि नवजो सिंग से दू फिलाल कितेनी जा रहें ओ कांगरस से ने और उस गाल दी मजबूती होर उदो मिल गी जदो राहूल गांदी चेड़े की कांगरस दे नेशनल कांगरस दे पूर अध्यक्ष भी रहे ने और पार्टी दा काफी कम उही तो उनना जड़ी मुलाकात होई नवजो सिंग से दू दी उत्रे के गल होर साफ होगी है कि आला कमान किसी तरीके नाल उनना दे कुछ विचारा थे हो सकदा कि कोई गल बात थे उनना जिते लगया होएगे कि आपस चे गल करनी जरूरी सी या तुसी आम ही कह सकदे हो सदा क किसी फैसले लेके ओना दी कोई नराज़गी भी होएगी ता ओ राहूल गांदी नाल बैठक जड़ी होई ओना सारी चीजा दूर होगे होनिया नवजो सिंग से दू दी राहूल गांदी या सुन्या गांदी कोई परसनल नराज़गी नी ओना दी जी को नराज़गी सी ओ जो हाल फिलहाल कैबिनेट चे फैसले लेगे सी ओदतों सी गी दूसरी गाल जड़े अठारा नुक्ती प्रोग्राम दस्या जा रहा है उसनों लागू करवान दी जड़ी गाल नवजो सिंग से दू बार बार कहरे सी पंजाब दा एजंडा सी लागू करना जो नवजो सिंग स जड़ा सारा कुछ ठीक है अगर कोई दिक्कत आएगी भी तो नजेट लेंगें की सिदू साब और राहुल गंदी दोनों ही एक्सपीरेंस राजनितिक लोग ने और छोटी मोटी चुरोतियां जे आपका क्या सकते हैं चाहे हो अकाली दला चाहे बीजेपी है चाहे आम तड़का लगया रहनदा और जित्थे दासबंदे होंदे हैं उत्थे कोई ने कोई चोटी मोटी तक कोई नराजी की गुसा हो भी जानदा है लेकिन कुल मला के आला कमान ओपर होंदी है और नवजो सिंग से दू वरगे जित्थे लीडर बैठन गे या रहन गे उत्थे सं संग्ठन तो बार होके कोई काम नी कर दा हूंदा और रफ्जो सिंग से दू कॉंगरस दे प्रती वफादार ने और उननाने क्या विया कि राहूल गांदी और प्रियांका गांदी सोन्या गांदी नो जित्थे वी रहनगे हो हर हाला चो उननानों सपोर्ट करने सो मैंने ल सअरे लिस्टिंग त्यार करन के क्योंकि विदाशाबाद सबस्राइब चाणगें तो संगठन दूर्श्त करने क्योंकि संगठन तो ही सरकारां बंदियां तो उनना दी पहली तबज्ज़ों होएगी कि संक्ठन बास दीगाला पहला वंचिश्ब पूरा क्राम देवाद प के सामने उन्हें अपने अपने चंसर बताने के बाद हमने उनसे कहा कि जो आप में इसू उठाए हैं तो इसूच का कमाधा निटा दिया जब जल्दी नहीं और उन्होंने अधरनी रहू जी के कहा कि मैं आपनी बीटी एस PCC चीम जोड़ी नहीं करता है यह कोई किर्केट की भासा पॉलिटिक्स में रागू नहीं होती है इसमें आदमी की बात मैतर करती है अब इन्होंने राहूल गांदी जी से कहा कि मैं PCC प्रेजिंटे में आपनी जोड़ी पहले के भी कर रहा हूं और मैं फिर उसको नहीं राहूल जी के साथ वो शेयर किये हैं वो सब सोटा उट भी बिलकुल सुखवागाए की कुछ सही हुआ है इंट दे 49 पी सामने आया यासी नबजोट संग से तु स्वारे शिर्या नियुत् fusion संथ दूने साफ τघार्डीया हुईया है सूतरा ने हवाले देना लगी खबरा ने के सौवार नो पंजाब दी कैबनेट दी बैठक सती गई है इस बैठक दे वेच्च की लागदा है जो मीटिंग राहुल गांदी दे ना लग नब जो सिंग सिदू दी होई जा फिर जो मीटिंग हरीश रावत केसी विनुग पालना अब जू सिंग सिदू दी होई ऊस मीटिंग पर वावः इस कैबनेट मीटिंग सिदू होई अब जो सिंग सिदू होई ऑज़ोर जो पंजाब दे विकास लिए उना ने कुछ एजेंडे बनाए सी जो एक कैप्टन अमिंदर सिंग नाल और पिछे हरीश राउद होना मिलकी जो उनाने कठारा नुक्ती फर्मूला तियार किता सी जी देते कम करन दी लोड सी ओही नुक्तिया दा मैंनो लग रहा है कि राहूल गा काट गया है दिसंबर तक दा सरकार को समा की ओह एक्शन कर सक दी उस तो बाद सारी पावर से एलेक्शन कमिशन को चले जानी है जदो चोने आफता लग जेगी उस टेम सरकार कोई परसनल डिसीजन ने ले पाएगी सो उस तो पहला पहला नवजोव सिंग से दू चानगे कि इसी दिखो तोड़ा आकाम सीगा जनता नों आपनी प्रेजेंटेशन देंगे कि रिपोर्ट कार्ड भी साबित करने कि दिखो सी आकाम किता सी वादे किते सी हों तुसी साड़ेते मेरबानी बक्षो वोटा दो सो क्योंकि जड़ा चोना ने सारी पार्टी अंदरी के होती रहेगी कि किस तरी के नाल ओ प्रशाशन अच्छा करन जेडी गौर्मन्मट दी पौलसियां ओ जनता तक सई तरी के नाल डिलेवर हो जान और खास औरते जी में रिता माइनिंग दी गल कर लिए और विरुजगारी दी गल कर लिए इस तो लावा बिजली बिला दी गल बदादें एस तो बड़े माइने रख़दा पिरियड और इस टाइम जड़े उनाने वादे किते ही साड़े चार साल कैप्टर अम्दे सिंग सरकार जदोसी हो तो तब पूरे होई नी पर इस तीन में जिक किना कवर कर सकते ए माइने रख़दा और पंजाब दी जनता भी जड़े खास तो ने बेदवी मामले भी हैगिया इना दे भी बहुत बड़े एक लोका नी नजर हैगी है कि किस तरी किना ले जल्दी जल्दी हाल होन ताकि इनसाफ मिल सके संगतनों बार कर भी ने बाबा बूर्ड पंजाब दी सियासते कहे जान दे प्रकाट सिंग बातल ती आखरकार होनों ओवी बूले ने बहुत गालनी बढ़ने किनंदे कठे हो के इस मामले दे वहाचे इस मसले दे वहाचे सानों तुरना पहना क्यूंकि जे कर हालक डॉनाए नहीता पंजाब दी नाल बहुत हो सकता है जो लिस्त बनाई है किसानी क्या ज़न्यान गया जनुदागा रहना गगन जी प्रकासइंग बादल पंजाब वी कि लीडिर ने पांजवार मुख्मान्तरीने नहीं राजनिक अन्ववाव है और सब तो बड़ी गाला है बादल साहब देए कि ओ आज तो काफी पहला जदों आपा सतर तो लेकर नबे तक दे दशक दी गाल कर लिए तो कई अंदोलना विच्च उनने पाग भी लेया तरम मोर्चा लाई रख्या दिल्ली सरकारा दे खिलाफ उनने एमर्जेंसी दे टाइम देख्या उनने और बड़े बड़े उनने जो शंगर्शित समा रहे है उनने देख्या तो उनना दा जो तजर्बा है गया या जिस तरी किराल बड़ाया गया है उननने लग रहे है कि नागवार है और इस समय एदादी कोई जरूत नहीं है इसलिए उननने अपील भी किती है और मैं तो एक गल होर कहूंगा कि बीजेपी ने या कहलो केंदर सरकार ने किसान अंदोलन ते एक बड़ा अंदोलन और बहुत बड़ कि सेंटर ने एक होर एदादा अधिकार दी गल किती है बेवजा बैठे बैठे एक कह सकते हैं कि पंजाब विचे शंगर्ष दा एक होर खड़ा कर देता है मामला तो मैंनों लग दा कि पंजाब दे हिता नों देख दे हुए और जिस तरी के पंजाब स्टेट दे चाहे मु चाहिए और पंजाब विचे जो पंजाब के लिए मुट दा दा दारा बदवाया बीए सब्दा उनूं कंट्रोल किता जावे उनूं बॉर्डर तक रख्या जावे पंजाब पुलिस दे हक हकुक और जिस तरीका दा अधिकारा उनूं छेड़ चाड़ना किती जाए मैं या असला या नशा जिस तरीके लाँ आया और चन्नी साब ने कुछ चिनोतियां दसियां बॉर्डर ते जिस तरीके लाँ आ रहे हैं सी उस दे देख दे हुए अगर सेंटर गवर्नमेंट ने फैसला लेया है ता ओ कोई गाल नी पंजाब दी दिखो हर स्टेट दा एक अप बड़ी गल भी नहीं है कि जित्थे साथी शांती पांग होंदी हुए या कोई बहुत बड़ी गल है तो उन्हों देखते हैं कुल मलाके अगर इत्थे दी लीडिर्शिप अपने प्रदानमंत्री नरिंदर मोदी जी या केंदरिया जड़े अपने होम मिनिस्टर ने उना मैं चाहता हूँ कि पंजाब की जो पार्टीज हैं वो अकठे होकर इसके खलाफ लड़े अब यह होगा कि आदा पंजाब जो है खासकर के बॉर्डर डिस्टिक वो ला लाडर के मसले में उनके हाथ में आ गया है हर्मांदर साहब जुर्गयना मंदर और हर्मतार्म साहब जी और बहुत सारे सेंग्रे जो रिलिजिस प्रेसे हैं उनकी भी सर्च गयरा यह कर सकते हैं इसलिए मैं पुर्दान मंत्री जी को उपील करता हूं कि पंजाब पर रह्म करें और पंजाब को जो आगई जखम गहरे हैं उन पर और मिर्च छिलने का काम ना करें यह मेरी अपील है उनको और पंजाब की पार्टी इसको भी पील है कि वो लग लग सिर्फ अपना दैरा कि व्यान देने पर ना रखें अकट्टे होके इस दोनों बाताओं के लिए लड़े जल्दी तो जल्दी मैं ता एक अगल को आज ची मिनिस्टर साहब साड़े बादल साहब सब तो वड़ी जड़ी पार्टी या फग्मांत मान इस गल्च कठे होने इस कोई पॉलिटिक्स ना करे कोई सारे कठे होके एक पंजाबी तेन क्रोड कठे होके आके प्राइम निस्टर नों कर दे बार बैठन जाया में शाजी दे कर दे बार बैठन मैं तकोशिच करूंगा जरूर साड़े एंपी चाहे काली दल देया चाहे आम आदमी देया असी एक डेल साड़े उना महान करवानियां दा एक साका कालियां दे मोर्टियां दा साका सिरी नंदपर साव दे मते दी दास्ता साड़े सामने नजर आ रहिया के कीमे देज देवी ते सुबियां दे बाद दे कार लैड ले ऐसी जदो जाहिद किती आज सुबियां दे कार खेतर खेतर ख शरकत उना ने कीती सी तार्मिक प्रोग्राम दिशारे दे मौके दे उते रख्या गया सी सो उस दे दरम्यान की कुछ क्या रहे ने सुखवीर सिंग बातल तेनल जोशियों भी सांजी करते हैं कि पंजाब विच कैसे हालच विच पहीचारिक सांज नी टुक्तन देवांगे ते पंजाब विच किसे हालच अमन शांती पांगनी होन देवांगे दूजी मैं वचन देना चोनाई सारे गुरूदी नगरी ते सारे पंजाबियानों किया गुरूदी नगरी शिरी अमर सरसाब पिछले पांच साल जो मैं टिप्टी सीमसी ओदो भी मेरी कोशिच की ती बहुत खब्जूरत बरौन दी बहुत पैसा लाया काफी डिवेल्मेंट कराई पर दुख लगता है कि पिछले पांच साल अच एक केटनी लगी ते जो कम कीते सी खराब हों लग गे ते टोटकियां सरकांवी टोटकियां मैं तो नदूजा वचन दिना है कि मैं सेवा समझ के मैं देन लगे हैं प्रमात्मादी बक्सिश होए आप दस्तित हथ होए अगले पांच साल सरकार तुसे बना देओ गुरूदी नगरी नूं हिंदोस तांच नहीं दुनिया कोशिश करूंगा सब तो खबसूरत जगा बना के देवा एजड़ा मुख मंतरी बनिया नमा और नमे नमे बादे कर रहे हैं रोकानू प्राड प्लाड दमांगे फ्लाना करांगे लाला लाला होना तिन्ना मिन्याज कोशनी क्योंके पौने पांच साल कोशनी होया तिन्ना मिन्याज कोशनी होना असी एही पेंती कर देयां के सिर्फ लोकांदिया जानना बचा दो लोग जिन्दा रहन के ते तादी प्लाटांदा को मतलब या लोग जिन्दा रहन तो फिलहाल दे लिए इस प्रोग्राम देवचे नहीं अगले प्रोग्राम देवच मिलां के अजासती हो जी बहुत बहुत तानवाद